झिलमिल सितारों का आंगन होगा। मेघा छाए आधी रात मन सुर में गा। मुझको अपनी बाहों में सोने दो। मन मेरा तुझको मांगे और दूर दूर तू भागे। दिल की किताब कोरी है। फिर पीछे एक लड़का, एक लड़का पगला सा। हमारा तुम्हारा ओ दिल पर दिलारा न होगा गुजारा। तेरी बाहों में मुझे आज मर जाना है।
तुम रहती हो।
सितारों में बस रही थी कहीं। दिल का एतबार क्या कीजिए। तेरी पवन ढूंढे किसे तेरा मन। भोर भए पंछी चले आओ। जहाँ पे सवेरा हो बसेरा वही है। मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है।
मेरे करण अर्जुन आएंगे, जमीन की छाती फाड़ के आएंगे, आसमान का सीना चीर के आएंगे।
filmy kisse बाय राकेश में आपका स्वागत है। आज film actress राखी से जुड़ी कुछ खास बातें आपके साथ शेयर करेंगे। राखी मजूमदार का जन्म 15 अगस्त 1947 रानाघाट, वेस्ट बंगाल में हुआ। पिता का जूतों का यानी शूज़ का कारोबार था। माँ हाउसवाइफ थीं। 1963 में राखी की शादी बंगाली फिल्म डायरेक्टर अजय विश्वास के साथ कर दी गई। राखी के ससुराल का माहौल पूरा फिल्मी था, उसी तरह के लोगों का आना जाना था। राखी उस घर में एडजस्ट नहीं कर पाई। दो साल बाद राखी का तलाक हो गया। तब राखी नहीं जानती थी कि किस्मत क्या खेल खेल रही है। जिस फिल्मी माहौल से तंग आकर उन्होंने अपने पति से अलग होने का फैसला किया था, आगे चल के वैसे ही माहौल में उनका जीवन और उनका करियर चलने वाला था। राखी ने फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। राखी ने पहली बार 1967 की बंगाली फिल्म वधू भरण में काम किया। उनके काम की बहुत तारीफ हुई। कहा जाता है कि इसी फिल्म में सुनील दत्त ने राखी का काम देखा और राखी को अपनी फिल्म रेशमा और शेरा के लिए साइन कर लिया। राखी ने 1968 की बंगाली फिल्म बाघिनी में भी एक छोटा सा रोल निभाया था। रेशमा और शेरा को बनने में बहुत समय लग गया। इस दौरान राखी को और फिल्में मिल गईं। ताराचंद बड़जात्या ने उन्हें अपनी फिल्म jeevan mrityu के लिए साइन कर लिया। निर्माता सुबोध मुखर्जी की फिल्म शर्मीली में राखी को काम मिल गया। यश चोपड़ा इत्तेफाक के लिए राखी को साइन करना चाहते थे, पर राखी jeevan mrityu की शूटिंग में बिजी थीं। राखी की पहली रिलीज होने वाली hindi film थी jeevan mrityu। फिल्म 1970 में आई। फिल्म हिट हुई और राखी की कीमत बढ़ गई। 1971 में राखी की चार फिल्में रिलीज हुईं, शर्मीली, रेशमा और शेरा, लाल पत्थर, पारस। शर्मीली के लिए राखी को फिल्म फेयर अवार्ड नहीं मिला, इस बात का उन्हें दुख हुआ। शर्मीली में राखी का डबल रोल था। जो किरदार नेगेटिव था उसका लुक, उसका स्टाइल बहुत बोल्ड था। राखी इंडस्ट्री में फेमस होने लगी। मुमताज की डेट्स अवेलेबल ना होने के कारण राखी को शहजादा में रोल मिल गया। हीरो rajesh khanna हैं, ये सोचकर राखी ने बिना कहानी सुने फिल्म में काम करने की हामी भर दी। फिल्म 1972 में आई। 1972 की ही फिल्म आंखों आंखों में के लिए राखी को फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस नॉमिनेशन मिला। उन्हीं दिनों राखी की फेमस लेखक, गीतकार, निर्देशक गुलजार से बहुत गहरी दोस्ती हो गई। 1973 में दोनों ने शादी कर ली। 1973 में राखी की बहुत खास फिल्में रिलीज हुईं। rajesh khanna के साथ दाग, dev anand के साथ बनारसी बाबू, जोशीला और हीरा पन्ना में भी छोटा रोल था। dharmendra के साथ ब्लैकमेल ये राखी की फेवरेट फिल्म है। dharmendra के साथ एज हीरोइन राखी ने दो बार काम किया, jeevan mrityu और ब्लैकमेल। कहा जाता है कि गुलजार चाहते थे कि राखी शादी के बाद फिल्मों में काम ना करे। 13 दिसंबर 1973 राखी ने एक बेटी को जन्म दिया। उनकी बेटी मेघना गुलजार आज जानी मानी लेखक निर्देशक हैं। गुलजार और राखी के बीच ऐसे हालात हो गए कि दोनों ने यही समझौता किया कि हम साथ-साथ नहीं रह पाएंगे। मेघना के जन्म के एक साल बाद दोनों अलग हो गए। उनका तलाक नहीं हुआ, पर उन्होंने अलग-अलग रहना शुरू कर दिया था। राखी ने फिर से फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया। 1974 की फिल्म 27 डाउन के लिए राखी को नेशनल अवार्ड मिला था। 1976 में राखी की दो फिल्में रिलीज हुईं। दोनों के लिए राखी को best actress Filmfare award nomination मिला। फिल्में थीं कभी कभी और तपस्या। तपस्या के लिए राखी ने फिल्म फेयर अवार्ड हासिल किया। 1977 की फिल्म दूसरा आदमी के लिए राखी को दो कैटेगरीज में नॉमिनेशन मिला, बेस्ट एक्ट्रेस और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस। 1978 की तृष्णा, 1979 की जुर्माना, 1981 की बसेरा, 1982 की शक्ति के लिए राखी को best actress Filmfare nomination मिला।
राखी और अमिताभ की साथ में फिल्मों की बात करते हैं। राखी जब शशि कपूर और पृथ्वीराज कपूर के साथ दिल्ली में एक फिल्म की शूटिंग कर रही थी, तब अमिताभ वहां आते थे। अमिताभ ने अभी फिल्में ज्वाइन नहीं की थी। राखी और अमिताभ तब से एक दूसरे को जानते हैं। वो फिल्म रिलीज नहीं हुई थी। पहली बार राखी और अमिताभ ने सुनील दत्त की फिल्म रेशमा और शेरा में काम किया था। दोनों ही इंडस्ट्री में नए थे। उनका रोल एक दूसरे के साथ रोमांटिक लीड जैसा नहीं था। फिल्म में दोनों दुश्मन परिवार से थे। अमिताभ यानी छोटू राखी के पति रंजीत और ससुर के एन सिंह को जान से मार देते हैं। उसके बाद अमिताभ और राखी ने 1976 की फिल्म कभी कभी में काम किया। उसमें राखी की शादी शशि कपूर के साथ हो जाती है। फिर 1978 की फिल्में थीं कस्मे वादे, त्रिशूल, मुकद्दर का सिकंदर। मुकद्दर का सिकंदर अमिताभ के राखी के लिए प्यार की कहानी है, पर राखी की जोड़ी विनोद खन्ना के साथ बनाई गई। राखी ने बताया था कि कस्मे वादे में मुझे अमिताभ को थप्पड़ मारना था और गलत टाइमिंग की वजह से सच में लग गया था। फिर 1979 में जुर्माना और काला पत्थर में साथ काम किया। 1981 में अमिताभ के साथ बरसात की एक रात में काम किया। लावारिस में छोटा रोल किया। अमिताभ की मां बनी, पर साथ में उनका कोई सीन नहीं था। 1982 की फिल्म बेमिसाल में राखी अमिताभ थे, पर राखी की जोड़ी विनोद मेहरा के साथ बनती है। 1982 की फिल्म शक्ति में अमिताभ की मां बनी। rajesh khanna के साथ राखी की फिल्मों की बात करते हैं। rajesh khanna के साथ शहजादा और दाग में काम किया। दाग में rajesh khanna की जोड़ी शर्मिला के साथ थी। दुनिया को दिखाने के लिए rajesh khanna और राखी साथ रहते हैं, पर उनकी शादी नहीं होती। दाग ए पोएम ऑफ लव के लिए राखी को best supporting actress Filmfare award मिला था। आंचल में राखी rajesh khanna की भाभी बनी। सबसे ज्यादा काम राखी ने शशि कपूर के साथ किया। फिल्में थीं 1971 की शर्मीली, 1972 जानवर और इंसान, 1976 कभी कभी, 1977 दूसरा आदमी, 1978 तृष्णा, इसमें राखी संजीव कुमार की पत्नी बनी। 1981 बसेरा, 1983 बंधन कच्चे धागों का, 1984 जमीन आसमान, 1985 पिघलता आसमान। 1980 की फिल्म शान में राखी अमिताभ और शशि कपूर की भाभी बनी। 1985 की साहिब में अनिल कपूर की भाभी बनी। साहिब के लिए राखी को best supporting actress Filmfare nomination मिला। Famous film director Anil Sharma की एज डायरेक्टर पहली फिल्म थी श्रद्धांजलि। उसमें राखी ने ही मेन कैरेक्टर निभाया था। फिल्म 1981 में आई। संजय दत्त की पहली फिल्म रॉकी में वो संजय दत्त की मां बनी। 1982 की फिल्म ये वादा रहा में ऋषि कपूर की मां बनी। 1987 की फिल्म डकैत में सनी देओल की मां बनी। राखी पर सुपरहिट मां का टैग लगा सुभाष घई की फिल्म राम लखन से। फिल्म 1989 में आई। इस फिल्म के लिए राखी को best supporting actress Filmfare award मिला। उसके बाद राखी ने कई फिल्मों में उस दौर के लगभग हर बड़े स्टार की मां का रोल निभाया। 1993 अनाड़ी, 1995 करण अर्जुन, 1997 बॉर्डर, 1998 की सोल्जर के लिए राखी को best supporting actress Filmfare nomination मिला। इन फिल्मों के अलावा राखी की उस दौर की खास फिल्में रहीं सौगंध, क्षत्रिय, खलनायक, बाजीगर, बादशाह। करण अर्जुन में राखी का बोला डायलॉग आज भी कई कॉमेडियंस इस्तेमाल करते हैं। 2003 में राखी ने फिल्में छोड़ दी थीं। उस साल उनकी बंगाली फिल्म आई शुभो मुहूर्त। इस फिल्म के लिए राखी को best supporting actress national award मिला। 2003 में ही राखी को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया। राखी ने कहा था कि मैं अपने करियर से सेटिस्फाइड हूँ, थोड़ा सा दुख इस बात का है कि मैं डांस नहीं सीख पाई, अच्छी डांसर नहीं बन पाई, इस कारण कई फिल्में मुझे मिली नहीं। एक दुख की बात यह है कि गुलजार के निर्देशन में काम नहीं कर पाई। पहले राखी खार में अपने बंगलो मुक्तांगन में रहती थी, फिर उसे बेचकर एक अपार्टमेंट में रहने लगी। बाद में वो पनवेल में अपने फार्म हाउस चली गईं और वहीं रहने लगी। वहाँ फल और सब्जियां उगाती हैं, किताबें पढ़ती हैं और शांत वातावरण में अपना जीवन गुजारती हैं। राखी ने 90 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है। उनकी कोशिश रही कि हर बार उनके रोल की इम्पोर्टेंस हो। राखी मजूमदार, rakhee gulzar के जन्मदिन पर उनके बारे में यह खास एपिसोड यहीं पूरा होता है। एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you so much.